नमस्कार साथियों, आप सबका स्वागत है CareerCounseling की इस सीरीज में। आज हम जानेंगे कि 10वीं के बाद हमारे लिए career के कौन-कौन से ऑप्शन खुलते हैं। देखो बच्चों, 10वीं के बाद हम हमारी पढ़ाई को आगे फर्दर स्टार्ट भी रख सकते हैं, या इसके अलावा हमारे पास एक और भी ऑप्शन है। जैसे बच्चों, 10वीं के बाद कई सर्टिफिकेट कोर्स आते हैं जिनके अंदर आप सर्टिफिकेट लेकर कहीं भी जॉब के लिए अप्लाई भी कर सकते हो। टेंथ के बाद कुछ डिप्लोमा कोर्सेज भी आते हैं जिसके अंदर कुछ, अगर अपने बात करें, पैरामेडिकल के अंदर आते हैं, कुछ वैसे डिप्लोमा होते हैं अलग-अलग इंडस्ट्रीज के द्वारा या अलग-अलग सब्जेक्ट के अंदर डिप्लोमा करवाए जाते हैं, ठीक है। तो कुछ आते हैं बच्चों हमारे पास डिप्लोमा कोर्सेज, ऐसे ही आईटीआई हो गए। तो कुछ बच्चों 10वीं के बाद हमारे पास डिप्लोमा कोर्सेज होते हैं जिनके तहत हम आगे भविष्य में जाकर कोई भी जॉब ले सकते हैं। पर अगर आप अपनी पढ़ाई को आगे रखना चाहते हो तो फिर हमारे पास यहाँ एक सवाल उठता है बच्चों कि 10वीं के बाद किस स्ट्रीम यानी कि किस ब्रांच का चयन किया जाए। तो बच्चों 10वीं के बाद सब्जेक्ट का यानी कि ब्रांच का चयन करना अति आवश्यक है, क्योंकि बच्चों अगर आप अपने इंटरेस्ट के हिसाब से ब्रांच का चयन करोगे तभी आप कुछ अच्छा कर पाओगे, अन्यथा आप कहीं ना कहीं उस स्ट्रीम के बच्चों से पिछड़ जाएंगे। तो ये सबसे जरूरी या सबसे पहला जो स्टेप होता है बच्चों यही होता है कि आप किस स्ट्रीम का या किस ब्रांच का चयन करते हो। अब बच्चों ब्रांच का चयन करते समय हमारे सामने बहुत से क्वेश्चन आते हैं कि हम इसी ब्रांच का चयन क्यों करें, और अगर हम इस ब्रांच का चयन करते हैं तो इसके अंदर हमें क्या-क्या देखने को मिलेगा, हम क्या-क्या पढ़ सकते हैं। जैसे बच्चों आप में से कुछ बच्चे तो ऐसे हैं जिन्हें अभी पता भी नहीं है कि किस ब्रांच का चयन किया जाए। जैसे मान लो अगर मैं मेरी बात करूं, जैसे मान लो मेरा जो इंटरेस्ट है वो है चित्रकारी के अंदर, पेंटिंग्स के अंदर, तो बच्चा कंफ्यूज हो जाएगा कि पेंटिंग्स तो कोई ब्रांच ही नहीं होती, तो फिर अब मैं किसका चयन करूं। तो बच्चों ऐसे जैसे म्यूजिक के अंदर किसी का इंटरेस्ट है, कोई राजनीति के अंदर अपना इंटरेस्ट रखता है, कोई जियोग्राफी में अपना इंटरेस्ट रखता है, तो उन सब बच्चों के लिए बच्चों जो स्ट्रीम है वो है कला वर्ग। ऐसे बच्चे जो म्यूजिक के अंदर, चित्रकारी के अंदर या ऐसे बहुत ही कलात्मक जो श्रेणियां जो आती हैं उन सब में इंटरेस्ट रखते हैं, जैसे जियो आ गई अपनी जियोग्राफी, पॉलिटी होगी, हिस्ट्री होगी, तो ऐसे बच्चे जो इन सब में अपना इंटरेस्ट रखते हैं उनके लिए सबसे अच्छा जो वर्ग है बच्चों वो है कला वर्ग। अब कला वर्ग में जब आप, जब आप इलेवन ट्वेल्थ कंप्लीट करते हो तो इसके बाद आप बैचलर ऑफ आर्ट्स बीए करते हो। बीए के बाद आपके पास कई ढेरों ऑप्शंस खुलते हैं बच्चों। आप किसी भी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट के ऊपर आगे बीए, बीए के बाद आप एमए कर सकते हो, इससे आप टीचर्स के रूप में या अन्य कई आपके पास ऑप्शन खुलते हैं। तो इसीलिए बच्चों सबसे जरूरी है सब्जेक्ट का चयन करना कि आप सब्जेक्ट का चयन कैसे करेंगे।
तो पहला जो हमारा यहाँ पे पॉइंट है वो है इंटरेस्ट। सब्जेक्ट का चयन किया जाता है बच्चों हमेशा इंटरेस्ट के हिसाब से कि आपका इंटरेस्ट किस पे है और अपने इंटरेस्ट के हिसाब से आपके लिए कौन सी ब्रांच सबसे बेस्ट रहेगी। तो जैसे मैंने आपको आर्ट के बारे में बताया, इसी तरह बच्चों अगर कोई बच्चा ऐसा है जो बिजनेस में अपनी रुचि रखता है, अकाउंट्स में अपनी रुचि रखता है, तो ऐसे बच्चे जो बिजनेस में रुचि रखते हैं, अकाउंट्स में रुचि रखते हैं, तो उन बच्चों के लिए जो बेस्ट ऑप्शन रहेगा बच्चों वो रहेगा वाणिज्य वर्ग, कॉमर्स। वाणिज्य वर्ग उन बच्चों के लिए काफी अच्छा या काफी बढ़िया ऑप्शन रहेगा, क्योंकि इसके अंदर जब हमने बात करते हैं वाणिज्य वर्ग के अंदर, तो वाणिज्य वर्ग के अंदर सब्जेक्ट्स के रूप में आपको अकाउंटेंसी, मैनेजमेंट के बारे में, बिजनेस मैनेजमेंट के बारे में, इन्हीं सब चीजों के बारे में पढ़ाया जाता है। तो आपके इंटरेस्ट को और बढ़ाया जाएगा, आपके इंटरेस्ट को एक career के रूप में आगे आगे लेकर जाया जाएगा। अच्छा, इसी तरह बच्चों अगर किसी कोई बच्चा ऐसा है जो साइंस में अपना इंटरेस्ट रखता है, जो बच्चा साइंस में अपना इंटरेस्ट रखता है, जैसे बच्चों बचपन में जब हमसे कोई पूछता है कि बेटा क्या बनेगा बड़ा होकर, तो हमारा मैक्सिमम जो बच्चे होते हैं उनका यही जवाब रहता है, कोई कहता है मैं इंजीनियर बनूंगा, कोई कहता है मैं डॉक्टर बनूंगा। तो बच्चों ये इंजीनियर डॉक्टर ये क्या है, कहां से आएंगे सब बच्चों? ये इंजीनियर डॉक्टर ये जो सब है, ये सब संबंधित है विज्ञान वर्ग से, साइंस से। अब बच्चों विज्ञान वर्ग को भी हमने अलग अलग भागों में बांट रखा है। जैसे अगर मैं बात करूं तो विज्ञान वर्ग के अंदर एक आता है हमारा एग्रीकल्चर वर्ग, एक होता है मेडिकल वर्ग, एक होता है नॉन मेडिकल वर्ग। अब इन तीनों के अंदर साइंस के अंदर ये तीनों स्ट्रीम्स अलग अलग हैं। जैसे मान लो बच्चों अगर आप एग्रीकल्चर सब्जेक्ट का चयन करते हो, जैसे कि इसका नाम है एग्रीकल्चर, तो इसके अंदर एक सब्जेक्ट तो हमारा होता है एग्रीकल्चर। इसके अंदर आपको एक तो एग्रीकल्चर के बारे में बताया जाता है, दूसरा बच्चों यहां पर आपको एग्रीकल्चर के अलावा केमिस्ट्री यानी कि रसायन विज्ञान, केमिस्ट्री यानी कि रसायन विज्ञान के बारे में पढ़ाया जाता है, जो कि अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है बच्चों। केमिस्ट्री का जब मैं बात करूं आगे फर्दर, ऐसे बच्चे जिन्होंने एग्रीकल्चर के अंदर ट्वेल्थ की, फर्दर इसका क्या उपयोग आता है, तो इसके बाद अगर आप एग्रीकल्चर के अंदर अपनी ट्वेल्थ स्ट्रीम कंप्लीट करते हो और बाद में बीएससी एग्रीकल्चर करने के बाद आपको अगर आपका इंटरेस्ट है वैज्ञानिक बनने में, तो आप सोइल वैज्ञानिक, मृदा वैज्ञानिक बन सकते हो। तो ऐसे ही बहुत से स्ट्रीम्स निकलते हैं बच्चों, इसलिए रसायन विज्ञान अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है एग्रीकल्चर सब्जेक्ट का। तो यहां पर मेनली आपने पढ़ाया जाता है एग्रीकल्चर, इसके अलावा रसायन विज्ञान और जीव विज्ञान बायोलॉजी। तो ये सब्जेक्ट रहते हैं बच्चों एग्रीकल्चर के अंदर। इसी तरह मैं बात करूं बच्चों मेडिकल, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया, कोई बच्चा जिसका इंटरेस्ट है डॉक्टरी के अंदर, मान लो कोई बच्चा डॉक्टर बनना चाहता है, बच्चों होता है क्या, आपने ट्वेल्थ की, मान लो आपने मेडिकल में ट्वेल्थ की, इसके अंदर आपने फिजिक्स यानी कि भौतिकी, केमिस्ट्री यानी कि रसायन विज्ञान और बायोलॉजी, और यहां बच्चों केमिस्ट्री की जगह आपने कंप्यूटर सब्जेक्ट का चयन भी कर सकते हैं। ये ऑप्शनल होता है बच्चों, यहां आप केमिस्ट्री की जगह केमिस्ट्री की जगह आप कंप्यूटर सब्जेक्ट का चयन भी कर सकते हैं। तो अब मान लो कोई बच्चा डॉक्टर बनना चाहता है, उसने ट्वेल्थ मेडिकल में कंप्लीट की, अब इसके बाद डॉक्टरी के लिए भी उसके पास कई ऑप्शन होते हैं। सबसे पहले तो आपको एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ता है। अगर डॉक्टरी के लिए मैं एंट्रेंस एग्जाम की बात करूं तो वो होता है बच्चों नीट का paper, NEET national eligibility cum entrance test, NEET. ये पूरे भारत का एकमात्र टेस्ट है जो मेडिकल कॉलेज में दाखिले के लिए दिया जाता है, और इसी के तहत आप अलग-अलग कॉलेज के अंदर, अलग-अलग ब्रांच, अलग-अलग स्ट्रीम के अंदर डॉक्टरेट की पढ़ाई कर सकते हैं। पर बच्चों होता है क्या, कई बार बच्चा मेरिट के अंदर भी रह जाता है, तो क्या ऐसा बच्चा जो मेरिट में रह गया वो कभी डॉक्टर का सपना पूरा नहीं कर सकता? तो बच्चों वो भी कर सकता है, क्योंकि इसके बाद भी हमारे पास इतने ढेरों डिप्लोमा है जिसके अंदर वो बच्चा अपना career बना सकता है। ये बात थी बच्चों मेडिकल स्ट्रीम की। इसी तरह बच्चों बात आती है नॉन मेडिकल स्ट्रीम कि नॉन मेडिकल क्या है। जैसे कि मेडिकल के अंदर हमारे पास फिजिक्स, भौतिकी, केमिस्ट्री यानी कि रसायन विज्ञान, बायोलॉजी सब्जेक्ट था, वैसे ही नॉन मेडिकल के अंदर फिजिक्स, केमिस्ट्री यानी केमिस्ट्री और मैथ, ये तीन सब्जेक्ट थे हमारे पास। और यहां भी केमिस्ट्री जो होती है, रसायन विज्ञान जो होती है, वो ऑप्शनल सब्जेक्ट रहता है, इसकी जगह हम कंप्यूटर का चयन भी कर सकते हैं। तो बच्चों नॉन मेडिकल के बाद आप क्या कर सकते हो? तो नॉन मेडिकल के बाद वो बच्चे जो इंजीनियर बनने का सपना देखते हैं वो अपना सपना पूरा कर सकते हैं। इसके लिए भी एंट्रेंस एग्जाम होता है जेई का, और जेई के एंट्रेंस एग्जाम के जरिए आप जो प्रतिष्ठित संस्थान है वहां जाकर अपने बीटेक या अपने इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर सकते हो। तो ये बात जो बच्चों आज की जो बात थी ये थी हमारी इंटरेस्ट के ऊपर कि 10वीं के बाद किस सब्जेक्ट का चयन किया जाए, कैसे हम अपने लिए बेहतर career विकल्पों का चयन कर सकते हैं, किस फील्ड में जाएं कि हमारे लिए बेहतर career विकल्प निकलकर सामने आए। इसीलिए बच्चों इंटरेस्ट सबसे जरूरी चीज है। जिस सब्जेक्ट के अंदर आपका इंटरेस्ट है वही स्ट्रीम, वही उसी ब्रांच का चयन करें। तो अब हम मिलते हैं हमारी अगली वीडियो के साथ। धन्यवाद।